ब्रेक के बाद रुख करेंगे बुलेटिन की ओर। बुलेटिन में बात होगी अंबेडकरनगर की, जहां मतदान के लिए लोगों में दिखा उत्साह और दिखाएंगे गंजबासोदा में कैसे महिला को बहला फुसलाकर अज्ञात चोर ले गए सोने की चेन। आगे चर्चा करेंगे मुजफ्फरपुर की, जहां धूप में खड़े रहकर मतदान करने को मजबूर मतदाता। ऐसी तमाम खबरों पर विस्तार से करेंगे चर्चा।
खबर अंबेडकरनगर के जलालपुर से है, जहां मतदान के लिए लोगों में दिखा उत्साह। चौदह लोकसभा सीटों पर अंबेडकरनगर टॉप पर। राष्ट्रीय पर्व मतदान के छठवें चरण में युवाओं के साथ बुजुर्गों में भी अच्छा खासा उत्साह देखने को मिल रहा है। बता दें कि उत्तर प्रदेश में छठे चरण के कुल चौदह लोकसभा सीटों पर मतदान हो रहे हैं, जिसमें अंबेडकरनगर शीर्ष पर बना हुआ है। इसका श्रेय प्रशासन द्वारा मतदान जागरूकता के लिए लगातार चलाई जा रही मुहिम को मिलना चाहिए। एक बजे तक अंबेडकरनगर में बयालीस प्रतिशत मतदान हुआ। जलालपुर विधानसभा के अशरफपुर गांव निवासी एक सौ पाँच वर्षीय मग्घू शर्मा भी लोकतंत्र में अपनी हिस्सेदारी साबित करने के लिए मतदान किया। अंबेडकरनगर जलालपुर से सी न्यूज़ संवाददाता ब्रह्म प्रकाश तिवारी की रिपोर्ट। फतेहपुर जिले की सुल्तानपुर घोष पुलिस के लिए दिन दहाड़े लूट बनी चुनौती, चोरों के हौसले बुलंद। पूर्व में भी थाना क्षेत्र की गौती की पुलिस के पास एक सराफा कारोबारी के साथ लूट हुई थी। पुलिस ने कोई सुराग नहीं लगा सकी। सुल्तानपुर घोष पुलिस का क्षेत्र में नहीं रहा कोई खौफ। चोरों ने बी सी संचालक के साथ लाखों के रुपए लूट कर फरार हो गए। घटनास्थल पर पहुंचे एडिशनल एस पी फतेहपुर सी ओ थरियाओं खागा थाना प्रभारी एवं सुल्तानपुर घोष पुलिस सहित भारी पुलिस फोर्स रही मौजूद। जगह जगह सी सी टी वी खंगालने के बाद भी पुलिस के हाथ रहे खाली।
थाना सुल्तानपुर घोष अंतर्गत डढ़ियार गांव के रहने वाले कमलेश सिंह, जो कस्बा प्रेमनगर में ग्राहक सेवा केंद्र का संचालन करते हैं, आज वो अपने घर से अपनी मां को साथ में लेकर के बाइक से कस्बा प्रेमनगर जा रहे थे। उनके द्वारा बताया गया कि बाइक सवार तीन बदमाश आए और आरामपुर बसई गांव के पश्चात उन्हें धक्का देकर के उनको बाइक से गिरा दिया और उनका बैग छीन करके भाग भाग गए। बैग में बता रहे लगभग एक से सवा लाख रुपए थे जो है जो उन्होंने कल बैंक से निकाले थे और ग्राहक सेवा केंद्र पर ले जा रहे थे। घटना की सूचना प्राप्त होते ही जो है जनपद में चेकिंग कराई जा रही है। जो है घटना के अनावरण हेतु S O ji team, surveillance team, थाना की टीम गठित की गई है। घटना का सही अनावरण किया जाएगा। सुसंगत धाराओं में अभियोग पंजीकृत किया जा किया जा रहा है और सब विधिक कार्रवाई की जा रही है।
फतेहपुर से सी न्यूज़ संवाददाता शहेंशाह आब्दी की रिपोर्ट। खबर गंजबासोदा से, जहां शनिवार दोपहर को त्योंदा रोड स्थित एक बुजुर्ग महिला के अज्ञात व्यक्ति सोने की चैन बातों बातों में ही उतरवा कर रफू चक्कर हो गया। अज्ञात चोर के खिलाफ महिला के परिजनों ने सिटी कोतवाली पहुंचकर रिपोर्ट दर्ज करा दी है, जहां मामले की गंभीरता के चलते पुलिस ने आरोपी की खोजबीन शुरू कर दी है। वहीं सी सी टी वी फुटेज के जरिए आरोपी की पहचान की जा रही है। बताया जाता है कि शनिवार दोपहर को महिला अपने किराने की दुकान संचालित कर रही थी, तभी दोपहर को एक अनजान व्यक्ति उनकी दुकान पर पहुंचकर एक कोल्ड ड्रिंक खरीदने की बात महिला से की और उसने ये भी कहा, यहाँ गौशाला कितनी दूर है, मुझे दान राशि गौशाला में जमा करनी है।
महिला ने कहा कि दान देने के लिए आपको महावीर विहार जाना होगा। इतने में आरोपी ने दो हजार रुपए देकर महिला से ही जमा करने की बात कही, आप ही जमा कर देना। आरोपी ने महिला से कहा कि दान राशि को सोने के आभूषण से टच करा दे। धनराशि टच करने के लिए आरोपी ने महिला को गले से उस चैन को उतरवा लिया और जैसे रुपए को टच कर रहे थे इतने में रुपए और चैन लेकर आरोपी भाग खड़ा हुआ, जहां महिला ने चिल्लाने की कोशिश की। इतने में आरोपी नौ दो ग्यारह हो गया। महिला की रिपोर्ट पर आरोपी के खिलाफ मामला दर्ज कर लिया है, जहां पुलिस सरगर्मियों से आरोपी की तलाश कर रही है।
के यहाँ।
मैं दुकान पे बैठी थी सर, एक बंदा आया मेरे इसके ना कोल्ड ड्रिंक दे दो। मैंने उसे कोल्ड ड्रिंक दी, उसने तीस रुपये कोल्ड ड्रिंक ली। बोलने लगा गौशाला कितनी दूर है। मैंने बो मैंने बोला गौशाला शनि मंदिर के पास है। मैंने क्या करना आपको, तो बोला कि मुझे दो हज़ार रुपये जमा करना है उसमें। तो मैंने कही वो महावीर विहार है आगे वहाँ कर देना। बोला तुम ही कर देना। मैंने कहा ठीक है। मैंने मुझे दो हज़ार रुपये दिए और सौ रुपये दिए, मैंने उसके एक सत्तर रुपये उसे वापस दे दिए, दो हज़ार दिए। वो कहने लगा सोने में टच कर लो, तो मैं गले गले की चैन में से ऐसे ऐसे टच करने लगी। वो बोला ऐसे नहीं उतार के करो। मैं से कभी चैन उतरती नहीं थी, आज मैंने गले में से उतारी, चैन उतर गई। मैंने ऐसे ऐसे टच करके वो गले में पेटी में रख दिए। फिर मेरे से बोला दो दो सौ बीस रुपये खुले दे दो। मैं दस दस के दो, मैं ऊपर वाले खन में से देने लगी, नीचे माल में तो मैंने खुद उठाने लगी। मैंने कहा आप मत उठाओ, हम ही उठाएंगे। उसने वो दस दस के दो नोट उठा लिए। उसी चक्कर में पता नहीं वो चैन और वन दो हज़ार रुपये कैसे उठा लिए। फिर मेरी आंखों में से ओझल हो गया। वो थोड़े ही चलाओ मानो उतरा ही है। मैंने कही देख लूँ वो चैन कहाँ है। इतने में देखी तो वो चैन नहीं। मैंने बड़े बेटा को आवाज़ लगाई, मैंने कहा भैया भैया चैन ले गया कोई। इतने में ये लोग उतर के आए, पता नहीं।
गंजबासोदा से सी न्यूज़ संवाददाता हेमंत की रिपोर्ट। खबर जालौन से, जहां थाना कुठौंद में वादी की तहरीर के आधार पर मुकदमा लिखा गया। वहीं इस संबंध में क्षेत्राधिकारी जालौन द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि उरई जालौन प्रकरण के संबंध में थाना कुठौंद में वादी की तहरीर के आधार पर सुसंगत धाराओं में अभियोग पंजीकरण करने की कार्रवाई की जा रही है। थाना कुठौंद पुलिस द्वारा दो आरोपी गणों को हिरासत में लेकर पूछताछ जारी है।
सर, थाना कोटवान क्षेत्र ग्राम जमलापुर में मारपीट की घटना हुई है, क्या है पूरा मामला?
जी, आज तेईस मई दो हज़ार चौबीस को सुबह तकरीबन लगभग चार बजे के करीब दो पक्षों के बीच में झगड़ा हुआ था। इसमें एक पक्ष द्वारा दूसरे पक्ष के साथ उग्र होकर मारपीट कर की घटना कारित की गई है। इस सूचना पर थाना कुठौंद पुलिस और मैं क्षेत्राधिकारी जालौन ने मौके का घटना निरीक्षण किया है। तहरीर मिली है, तहरीर के आधार पर मुकदमा पंजीकृत किया जा रहा है। दो लोग संदिग्ध इसमें मिले हैं, इनको हिरासत में लेकर इनसे पूछताछ की जा रही है। आगे की जो भी सूचना होगी आपके साथ साझा की जाएगी।
सर, फायरिंग की भी सूचना आ रही, क्या फायरिंग हुई है क्या?
जी, इसकी स्वतंत्र पुष्टि नहीं हुई है, फिर भी सभी एंगलों पे हम लोग जांच कर रहे हैं। जो भी तथ्य आएंगे हम आपके साथ साझा करेंगे।
ठीक है।
जालौन से सी न्यूज़ संवाददाता महेंद्र सिंह यादव की रिपोर्ट।
खबर मुजफ्फरपुर से, जहां लोकसभा चुनाव दो हज़ार चौबीस के छठे चरण का मतदान शनिवार को हो रहा है। बिहार की आठ संसदीय सीट पर वोट डाले जा रहे हैं। वहीं वैशाली लोकसभा क्षेत्र के पारू में कुछ बूथों पर वोटरों के नाम मतदाता सूची से गायब दिखे, इससे वोटरों को काफी परेशानी हुई। बिहार में कई बूथों पर ई वी एम और वी वी पैट मशीन में गड़बड़ी पाई गई, जिससे काफी समय तक मतदान कार्य बाधित भी रहा। पूर्वी चंपारण के मधुबन प्रखंड के अधिकांश मतदान केंद्रों पर छांव में वोटरों को खड़ा करने की व्यवस्था नहीं की गई, जिससे मतदाताओं को परेशानी का सामना करना पड़ा। मधुबन, हरदिया, लाही, कृष्णानगर, बंजरिया समेत अन्य मतदान केंद्रों पर पंडाल की व्यवस्था नहीं की गई थी। पूर्वी चंपारण के अलावा अन्य कई संसदीय क्षेत्रों में यह हाल देखा गया। हालांकि कई जगहों पर इसकी व्यवस्था भी की गई है, जिससे मतदाताओं को राहत मिली है।
मतदान कर दिया आपने?
नहीं, इस मतदान केंद्र पर जो है बहुत धीमी गति से जो है पोलिंग एजेंट लोग करवा रहे हैं। दो घंटे से हम खड़े हैं और काफ़ी धीमा गति से हो रहा है। हमको लगता है कि वोटिंग प्रतिशत भी बहुत कम होगा और ना पानी का व्यवस्था है ना टेंट का कोई व्यवस्था है। गर्मी से बुरा हाल है, इसलिए हम लोग वापस आ रहे हैं।
तो वहाँ पे पोलिंग एजेंट का बहुत धीमी गति से काम किया जा रहा है,
हाँ, काफ़ी धीमी गति से है। हम लोग को तो लगता है कि वोटिंग प्रतिशत इस बूथ पे बहुत कम हो जाएगा।
पानी का भी व्यवस्था नहीं किया गया है।
ना पानी की व्यवस्था ना टेंट का व्यवस्था है।
क्या परिचय हुआ आपका?
अनिल कुमार गुप्ता।
मुजफ्फरपुर बिहार से सी न्यूज़ संवाददाता दीपक कुमार तिवारी की रिपोर्ट।
फिलहाल के लिए बुलेटिन में बस इतना ही। देश दुनिया की बाकी खबरों को जानने के लिए देखते रहिए CNEWS Bharat.